दोस्तों वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। पेंशनर्स, फैमिली पेंशनर्स, कर्मचारियों के लिए बहुत बड़ी मैं दो से तीन अपडेट लेकर आया हूँ मैं। O R O P revision से बहुत बड़ी अपडेट है, स्पर्श माइग्रेशन से भी रिलेटेड बड़ी अपडेट है। आगे आने वाले मंथ्स में आपकी जो भी सैलरी और पेंशन मिलने वाली है उस पर भी मैं बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट अपडेट देने वाला हूँ। मैं सभी कर्मचारियों, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और मस्ट वॉच वीडियो होने वाला है, इसलिए इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। बहुत सारी चीज़ें मैं क्लियर करने वाला हूँ, बने रहिए आप हमारे इस वीडियो पर लास्ट तक। और अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। साथ ही साथ आप हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए घंटे के निशान को जरूर प्रेस करिए, तभी आपके पास हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आ पाएगी और आप हमारी वीडियोस को इसी तरीके से आगे भी वॉच कर पाएंगे। यहाँ दोस्तों एक बड़ा आप देख सकते हैं एक मैसेज आया हुआ है, एक ट्वीट किया गया, आप देख सकते हैं। इस ट्वीट में बहुत सारी चीज़ें हैं, आप देख सकते हैं O R O P revision से रिलेटेड बड़ी अपडेट दी गई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि O R O P revision order was issued in January 2023 and revised monthly pension order were, were issued within the same month, यानी जनवरी 2023 में आपको जो आपकी जो पेंशन है, बहुत सारे पेंशनर्स को, बहुत सारे फैमिली पेंशनर्स को अपनी पेंशन बढ़ी हुई मिली होगी। साथ ही साथ जो प्रो-, प्रोसीजर है वो धीरे-धीरे जो है, अ, कंप्लीट बाकी पेंशनर्स का भी किया जा रहा है। तो ये बड़ी खुशखबरी है कि ओ आर ओ पी का जो रिवीजन है वो कंटिन्यू किया जा रहा है। साथ ही साथ बहुत सारे पेंशनर्स भी कमेंट कर रहे थे कि उनकी पेंशन जो है बढ़ के आने लगी है और जनवरी मंथ से उनकी पेंशन में बढ़ोतरी हुई है। साथ ही साथ अब जो बाकी जो पेंशनर्स है उनकी पेंशन में भी बड़ी बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। साथ ही साथ दूसरा जो एक और इसी में आप देख सकते हैं कि out of thirteen lakhs eighty two thousand five hundred zero six eligible SPARSH pensioners for O R O P revision, processing of four thousand four lakhs fifty eight thousand five hundred five one nine pensioners has been completed successfully, which includes all categories of family pensioners, commissioned officers, the services of, uh, बाकी जो सर्विसेज हैं उन सब चीज़ों की, यानी कि तेरह लाख बयासी हज़ार पाँच सौ छः जो एलिजिबल स्पर्श पेंशनर्स थे उनको जो है जिन, जिनमें से चार लाख अट्ठावन हज़ार पाँच सौ उन्नीस पेंशनर्स को सक्सेसफुली जो है बाकी जिनमें क-, जो है माइग्रेट कर दिया गया है एलिजिबल को, जिसमें आप देख सकते हैं कि फैमिली पेंशनर्स हैं, कमीशन ऑफिसर्स हैं और बाकी जो सर्विसेज हैं उनके भी इसमें पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स शामिल हो गए हैं। यानी धीरे धीरे करके आप सभी को O R O P revision दिया जा रहा है और साथ ही साथ जनवरी मंथ की पेंशन को भी, अ, बहुत सारे पेंशनर्स की पेंशन जो है बढ़ करके मिली होगी, जो कि बहुत बड़ी खुशखबरी की बात है। बाकी रिविज़-, रिवीजन जो है, आ, जो बाकी रिमेनिंग O R O P pensioners हैं वो सारे इसमें मिलेंगे और बाकी जैसे ही मिल जाएंगे वो भी सारी चीज़ें इसमें अब ऐड कर दी जाएंगी। इसी के रिगार्डिंग एक और बड़ा नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं कि जारी किया गया है, आपकी स्क्रीन पर भी दिखाई दे रहा होगा, जिसमें migration of old data into Sparsh है, यानी बहुत सारे पेंशनर्स और बहुत सारे पेंशन फैमिली पेंशनर्स को स्पर्श से रिलेटेड बहुत सारी दिक्कतें थी, उन्हीं दिक्कतों का यहाँ पर उसी के रिगार्डिंग गवर्नमेंट की तरफ से एक ऑफिशियल सर्कुलर या बोल सकते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इसके बाद भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम्स आती है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टोल फ्री नंबर दिए गए हैं। इन टोल फ्री नंबर पर आप जो है कॉल फ्री कॉल कर करके कॉल करके या फिर ईमेल आईडी भी दी गई है, वहाँ पर आप कॉल जो है अपनी प्रॉब्लम्स को लिख करके बता देंगे तो आपको इस पर सेल से सारी चीज़ें मिल जाएंगी। क्या-क्या चीज़ें हुई थी वो भी थोड़ा सा हम यहाँ पर डिटेल में जानने की कोशिश करेंगे। आप यहाँ से देख सकते हैं migration of old data into Sparsh, जिसमें आपको कई सारी चीज़ें आपको दिखाई दे रही होंगी। आप देख सकते हैं पॉइंट नंबर वन है, पैरा नंबर वन आप देख सकते हैं यहाँ पर। पैरा नंबर वन में भी कई सारी चीज़ें हैं, आप देखिए यहाँ पर पैरा नंबर वन में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पैरा नंबर वन में we have received certain grievances in last few days wherein a message has been received by pensioners from Sparsh. The message talk about generation of pensioners ID and, uh, and, uh, correct PPO against PPO, and pensioners have been asked to log into Sparsh after 24 hours, uh, of receipt of the message. यानी बहुत सारे पेंशनर्स ऐसे थे जिन्होंने मैसेज किया है स्पर्श पर, और सबसे ज़्यादा जो है, uh, मैसेज की जो रिक्वेस्ट की गई है वो कही गई है पेंशनर्स आईडी जनरेट करने की, उनके, ओरिजिनल पीपीओ के साथ ही साथ लॉगिन करने से रिलेटेड स्पर्श पर 24 आवर्स में बहुत ज़्यादा मैसेज सरकार के पास आए हैं, जिनका अब आगे इसमें सोल्यूशन भी है। आप देख सकते हैं इसमें पॉइंट नंबर टू है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आप देख सकते हैं पॉइंट नंबर टू में क्या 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 सारी चीज़ें की गई हैं। However pensioners have not been provided by log in, आप देख सकते हैं इसमें credentials for Sparsh. This has led to unrest and anxiety among the affected pensioners. This matter has been referred to Sparsh team at PCDA. आप देख सकते हैं कि बहुत सारे पेंशनर्स जो कि अपनी स्पर्श पर लॉगिन कर रहे थे, ऐसे में बहुत ज़्यादा एंजाइटी थे और बहुत ज़्यादा अनरेस्ट थे। ऐसे पेंशनर्स जो इन सब चीज़ों से अफेक्ट थे, इस मैटर को स्पर्श टीम ने जो है पूरा देखा है। और आगे आप देख सकते हैं इसमें क्या-क्या चीज़ें हुई हैं। पॉइंट नंबर थ्री आप देख सकते हैं, पॉइंट नंबर थ्री बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पॉइंट नंबर थ्री में आप देखेंगे कि there could be a technical issue due to which such messages have got triggered. Sparsh team is examine it and is likely to be correct shortly. It may otherwise be noted that consequent of receipt of migration of Pension Act messages, the Sparsh login credentials would be generated in due course of time. Pensioners of veteran will continue and will not get affected by this. This sim has been clarified by PCDA. तो आप देख सकते हैं कि ऐसा मैसेज बहुत सारे लोगों को गए गए हैं। ये एक टेक्निकल इशू हो सकता है, उसको जल्द से जल्द है जो है करेक्टली कर लिया जाएगा और इन भी बहुत सारी चीज़ें इसमें भी हो जाएंगी। आगे आप पॉइंट नंबर देख सकते हैं, पॉइंट नंबर फोर है। पॉइंट नंबर फोर भी इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है। आप देखते देख सकते हैं यहाँ पे it is Your information information that few mandatory data, जैसे मोबाइल नंबर है, ईमेल है, आधार है, पैन है और स्पाउस के directly taken from concern bank of retirees by PCDA at the time of migration of Sparsh user and password are sent to veterans through SMS mail by PCDA only after generation of Sparsh PPO. यानी आपके जो सारी चीज़ें हैं वो आपको जो है आपके उसमें सेफ रहेंगी, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। स्पर्श माइग्रेशन जब किया जाएगा, इसके अलावा आपकी यूज़र आईडी और पासवर्ड जो है वो आपके जित जो भी होंगे आपके एसएमएस, आपके करंट मोबाइल नंबर्स पर एसएमएस के जरिए या मेल के जरिए आपको जो है आपकी स्पर्श पीपीओ जनरेट होने के बाद आपको वहाँ पर सेंड कर दिया जाएगा। आप पॉइंट नंबर यहाँ पर फिफ्थ देख सकते हैं, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पॉइंट नंबर फिफ्थ में आप यहाँ पे देखेंगे, however after login if a pensioner finds that any of the above details are not there in Sparsh after migration, he can approach bank to send those details to Sparsh cell PCDA on email. यानी आपके लॉगिन करने के बाद भी आपको स्पर्श में माइग्रेट होने के बाद भी आपको बहुत सारी अपनी डिटेल्स नहीं शो रही हैं, तो आप अपनी जो है इस, इस वाली आप देख सकते हैं मेल आईडी पर, ये मेल आईडी दी गई है, इस मेल आईडी पर आप जो है मेल कर सकते हैं, या फिर एक जहाँ पर आप मेल आईडी दी गई है इस पर भी आप मेल कर सकते हैं, वहाँ से आपकी सारी प्रॉब्लम्स सोल्यूशन कर दिया जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर देख सकते हैं पॉइंट नंबर सिक्स, ये भी इंपॉर्टेंट है। पॉइंट नंबर सिक्स में देख लिया आप क्या क्या बोला गया है। पॉइंट नंबर सिक्स में इसमें माइग्रेशन से रिलेटेड इसमें भी कई सारी चीज़ें हैं। During the process of migration, partial migration, password and login ID will not be issued by PCDA, and password and login ID if issued during partial migration, it will be functional only after full migration. यानी आपका जो माइग्रेशन के बीच में प्रोसेस है वो जो बीच में है, यानी अभी आपका माइग्रेट नहीं हुए हैं जब तक आप, यानी प्रोसेसर चल रहा है उस बीच में आपको लॉगिन और, और पासवर्ड नहीं दिया जाएगा, और जब पूरा फंक्शनल तरीके से हो जाएगा यानी फुल माइग्रेशन आपका हो जाएगा तभी आपको लॉगिन और पासवर्ड आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। इसके अलावा और भी है कि अगर आपको इसमें कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप नीचे देख सकते हैं, ये टोल फ्री नंबर है, इसमें आप को कॉल करेंगे। और इसके अलावा ये दोनों टोल फ्री नंबर आप देख सकते हैं, दोनों टोल फ्री नंबर आप लिख लीजिए या आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, जिससे आपको कभी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप वहाँ पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आप ये ईमेल आईडी आप देख सकते हैं, एक ये ईमेल आईडी है और दूसरी ईमेल आईडी है, इस दोनों ईमेल आईडी पर कांटेक्ट करके आपकी जो भी समस्या है, आपकी जो भी प्रॉब्लम है, उस पर आप कॉल कर सकते हैं। ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट था आपके माइग्रेशन से रिलेटेड, स्पर्श से रिलेटेड, साथ ही साथ आपकी O R O P revision से रिलेटेड। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, उसको शेयर जरूर सभी के साथ करिएगा। ऐसी न्यूज़ इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स।